हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर library science with Rakesh Meena sir में। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे तथा सभी घर पर रहकर अपनी पढ़ाई को जारी रख रहे होंगे। दोस्तों दोस्तों एक बार सभी यह वीडियो शेयर कर दीजिए अपने सभी ग्रुप्स के अंदर और टेलीग्राम चैनल पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को इस वीडियोज़ का लाभ मिल सके। दोस्तों दोस्तों बताना चाहूँगा आज से हम वैकेंसी की एक रेगुलर वीडियो सीरीज़ शुरू कर रहे हैं जिसमें हम केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा निकाले जाने वाली विभिन्न वैकेंसियों के बारे में वीडियोज़ के माध्यम पर माध्यम से हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो वीडियोज़ के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और रेगुलर वीडियोस देखते रहिएगा दोस्तों। उससे पहले बताना चाहूँगा, अगर आपने हमारे YouTube channel library science with Rakesh Meena sir को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ऐसी नई नई वीडियोस देखने के लिए रेगुलर हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहिए दोस्तों। बताना चाहूँगा दोस्तों, library science with Rakesh Meena sir एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जिस पर LIBRARY SCIENCE से संबंधित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी निःशुल्क प्रदान की की जाती है दोस्तों। और बताना चाहूँगा रेगुलर टेस्ट सीरीज़ का आयोजन भी किया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी के। दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है या जिस वैकेंसी के बारे में मैं आपसे आज डिस्कस करने वाला हूँ, ये वैकेंसी या ये नोटिफिकेशन जो परीक्षार्थी N T A U G C NET की तैयारी कर रहे हैं, जिनको काफ़ी लंबे अरसे से, मतलब लंबे टाइम से उनको इंतज़ार था, उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी के रूप में निकला है दोस्तों, जो यूनिवर्सिटी ऑफ ग्रांट कमीशन से रिलेटेड है और एनटीए ने इसको पब्लिश किया है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। बताना चाहूँगा जो भी विद्यार्थी नेट की प्रिपरेशन कर रहे थे, जिन्होंने दिसंबर 2020 में फॉर्म भरा था और अब जो जून 2021 आ गया है, निकल चुका, उसका भी एग्ज़ाम अभी तक हुआ नहीं है, तो दोनों का कंबाइंड एग्ज़ाम अब एनटीए लेने वाला है दोस्तों। मैं हाईलाइट करके आपको बताना चाहूँगा ये सब चीज़ें। Due to postpone of December 2020 examination in view of COVID-19, the schedule of June 2021 UGC NET has been delayed. यानी ये कह रहा है दोस्तों कि दिसंबर 2020 का एग्ज़ाम कोविड के कारण देरी से होना, देरी से हुआ और साथ ही जून 2021 का एग्ज़ाम भी देर हो गई दोस्तों इनमें। तो यूजीसी ने क्या इन दोनों एग्ज़ाम्स को नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा कंडक्ट करवाने का निर्णय लिया है दोस्तों, जो कि ये मर्ज होके दिसंबर 2020 और जून 2021 दोनों का एग्ज़ाम एक साथ लेने का इन्होंने प्रोग्राम शेड्यूल तय किया है दोस्तों। जो अपना कंप्यूटर बेस पे एग्ज़ाम होता है, यानी सीबीटी चॉइस कंप्यूटर बेस से टेस्ट होता है, जो उस पर एग्ज़ाम होगा दोस्तों। साथ ही बताना चाहूँगा दोस्तों आपको इसमें The candidate who who have registered the, uh, for UGC NET to uh, December 2020 cycle but not able to complete the application process can also complete and submit the application form online on the website। यानी ये कह रहा है दोस्तों कि जिन्होंने, जिन परीक्षार्थियों ने दिसंबर 2020 में अपना आवेदन कर दिया था तथा कंप्लीट प्रोसेस नहीं कर पाए थे, अर्थात फॉर्म सबमिट नहीं कर पाए थे, उनके लिए भी अब फॉर्म सबमिट करने के लिए पोर्टल खुल चुका है, वेबसाइट चालू हो चुकी है और एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुके हैं दोस्तों। आइए बात कर लेते हैं अब जून 2021 के कट ऑफ्स के बारे में कि इनका क्या क्या कट ऑफ्स रहेगा। तो देखते हैं डेट ऑफ कट ऑफ्स क्या क्या हैं दोस्तों। बताना चाहूँगा दोस्तों, online registration and submission of application form complete in all respect through NTA website, यानी आपका जो एप्लीकेशन करने की, आवेदन करने की स्टार्टिंग तिथि है 10 अगस्त से लेके आप 5 सितंबर तक ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं दोस्तों। साथ ही मैं बताना चाहूँगा last date of successful transaction of examination fee, यानी फ़ीस जमा कराने की आपकी अंतिम तिथि रहेगी वो 6 सितंबर रहेगी दोस्तों, रात्रि ग्यारह बज के पचास बजे तक। उसके बाद बताना चाहूँगा जो आपके फॉर्म में यदि कोई आपने कोई गलती कर दी है या फॉर्म भरते समय कुछ आपने चीज़ें मिस्टेक कर दी हो, भूल चुके हो, तो उसके बारे में भी ये एक एनटीए अपन को ऑप्शन देता है, यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी अपन को ये ऑप्शन प्रोवाइड करता है कि अपने एप्लीकेशन फॉर्म में हम करेक्शन कर सकते हैं। तो जो करेक्शन की कट ऑफ डेट रहेगी वो 7 से 12 सितंबर 2021 रहेगी दोस्तों। उसी के साथ मैं बताना चाहूँगा downloading of admit card from NTA website, जो एडमिट कार्ड की डेट रहेगी वो आपके एग्ज़ाम से 7 से 11 दिन के पहले रिलीज़ कर दिए जाते हैं दोस्तों एनटीए के द्वारा। डेट सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, जो सभी परीक्षार्थी अभी तक इसका इंतज़ार कर रहे थे कि एनटीए का एग्ज़ाम कब होगा या नेट का एग्ज़ाम कब होगा, यानी दिसंबर 2020 से लेके अभी तक मेरे कई स्टूडेंट का कॉल आए, मैसेज आए, उन सबने मुझसे ये चीज़ें पूछी कि सर नेट का एग्ज़ाम कब होगा। तो आप सभी का इंतज़ार अब ख़त्म हुआ, आपके नेट का एग्ज़ाम 6 अक्टूबर से 11 अक्टूबर तक के बीच में होगा दोस्तों। ये इनकी कट ऑफ डेट्स हैं, आप ध्यान रखिएगा कि 6 अक्टूबर से 11 अक्टूबर के बीच में आपका एग्ज़ाम होना तय है, निश्चित है दोस्तों। तो आपको बताना चाहूँगा कि दोस्तों अब हमारे पास बहुत कम टाइम बचा है, यानी कि देखा जाए तो अब हमारे पास में मुश्किल से 40 से 50 दिन ही बचे होंगे एटलीस्ट। तो आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू जारी रख दीजिए और अच्छे से तैयारी करिए दोस्तों। साथ ही बताना चाहूँगा आपके जो टाइम ऑफ एग्जामिनेशन रहेगा वो क्या रहेगा वो भी हम बात कर लेते हैं।
जो आपका फर्स्ट शिफ्ट होगी वो नौ बजे से बारह बजे के बीच में रहेगी और सेकंड शिफ्ट होगी तीन से छः बजे के बीच में रहेगी दोस्तों। आपको पता ही है दोस्तों, एनटीए हमेशा अपने एग्जाम्स दो शिफ्ट में कंडक्ट करवाता है नेट का, जो इसकी फर्स्ट शिफ्ट होती है और सेकंड शिफ्ट होती है दोस्तों। साथ ही बताना चाहूँगा आपकी जो वेबसाइट रहेगी आप ऑनलाइन एप्लीकेशन करने की, वो कौन सी वेबसाइट रहेगी, U G C net dot N T A dot nic dot in रहेगी, या आप W W W dot N T A dot A C dot in पर भी जाके आप फॉर्म फिल कर सकते हैं दोस्तों। साथ ही बताना चाहूँगा the slot of J R Fs of both U G C NET of December twenty twenty and June twenty twenty one cycle will be merged. यानी इन्होंने बताया है कि दोस्तों जो जे आर एफ की कट ऑफ्स रहेगी वो दिसंबर 2020 और जून 2021 के एग्ज़ाम को कंबाइंड करके बनाएगी, बनाई जाएगी दोस्तों। While the methodology of the subject wise cum category wise allocation of JRF shall be remain unchanged. और जो बात रही है दोस्तों कि जो अपने मेथोलॉजी रहेगी सब्जेक्ट ऑफ वाइज, वो किसी प्रकार का कोई चेंजेस नहीं किया जाएगा दोस्तों इसमें। The candidates are advised to keep visiting the official website of NTA. यानी दोस्तों बताना चाहूँगा आपको कि आपको और भी कोई जानकारी प्राप्त करने के लिए एनटीए या U G C net dot N T A dot nic की वेबसाइट को कंटिन्यू लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए विजिट करते रहना है। आपका कोई भी क्वेरी हो, मान लो एडमिट कार्ड से रिगार्डिंग हो, पेपर पैटर्न से रिगार्डिंग हो, या किसी भी प्रकार की कोई क्वेरी हो या क्वेश्चन हो, तो आप इनकी ऑफिशियल नंबर जो दे रखे हैं आपको उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, या इनके ऑफिशियल जो वेबसाइट है उन पर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। अर्थात इन सब पर आपका सॉल्यूशन मिल जाएगा दोस्तों। उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप सभी सहमत होंगे। अब मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, इतनी देर से हमने नेट के बारे में डिस्कस किया, यूजीसी नेट का एग्ज़ाम कि एग्ज़ाम क्या होता है, तो बात कर लेते हैं दोस्तों। यह एक राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा होती है जिसमें आपको पात्र किया जाता है या एलिजिबल प्रोवाइड किया जाता है कि आप एक असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब यूनिवर्सिटी या किसी भी कॉलेज लेवल में कर सकते हैं दोस्तों। इसमें क्या होता है कि आपका साल में दो बार एग्ज़ाम लिया जाता है जिसमें आपको कट ऑफ में आना पड़ता है, उसके बाद आपको नेशनल लेवल पे आपको एलिजिबल माना जाता है as a assistant professor in many universities and colleges में। और बताना चाहूँगा दोस्तों कि एनटीए से पहले यूजीसी इस एग्ज़ाम को लेता था और यूजीसी के बाद इस एग्ज़ाम को सीबीएसई द्वारा कंडक्ट करवाया करवाया जाता था दोस्तों। आई होप कि दो, दोस्तों मेरे द्वारा इस जो जानकारी दी गई है उससे आप सभी संतुष्ट होंगे। तो जानकारियों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज का वीडियो यहीं तक। उम्मीद करता हूँ आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को library science with Rakesh Meena sir को। धन्यवाद दोस्तों।